Hello everyone, welcome back. So आज हम एक अ, अलग टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। आज का जो टॉपिक होने वाला है फॉर डिस्कशन इज, बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने लाइफ में कुछ इंपॉर्टेंट गोल्स रखते हैं, काफ़ी सारे लोग उसको अचीव नहीं कर पाते। Now what are the reasons, ऐसे क्यों होता है कि हम सोचते तो, तो उसमें हम दो चीज़ों के बारे में मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। Number one, whenever you keep any goal, आपका उस गोल के पीछे INTENTION क्या है कि वो गोल आप क्यों अचीव करना चाहते हैं। First of all try to find out why for that your goal. अगर आप अपने गोल के वाई को फाइंड कर सके तो आपका सबसे पहला पॉइंट जो है दैट इज द INTENTION, वो क्लियर हो जाएगा। अब 100 में से अगर 90% लोग गोल रखते हैं और उसमें से कुछ ही लोग ही सक्सेसफुली अचीव कर पाते हैं, तो क्यों ऐसा होता है कि कुछ ही लोग ये सक्सेसफुली अचीव कर सकते हैं? The reason is very simple, उनका INTENTION क्लियर है, लेकिन INTENTION के साथ और एक चीज काफी इंपॉर्टेंट है and that is the intensity. आपको वो गोल जो है, आपको जो first of all you should know answer why you want that goal. तो वाई का बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करता है, तो वाई आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे होता है। अगर हम इसको एक स्टोरी के बेसिस पे समझना चाहे तो देखो INTENTION और INTENSITY कितनी इंपॉर्टेंट है।
में या उनके बहुत साल पहले
चलो इसको एक अपने स्टोरी के बेसिस पे समझते हैं। तो ये स्टोरी जो मैं आपको बताऊंगा अभी, ये, अ, बहुत सारे बुक्स में भी आपको मिल जाएगी। जेफ स्मिथ नाम की दो डॉटर्स थी, एक का एज 14 इयर्स था और दूसरी डॉटर का एज 16 इयर्स था। और ये जो जेफ स्मिथ है ये फार्मिंग कर रहा था एंड वो ट्रैक्टर, ट्रैक्टर में कुछ प्रॉब्लम्स हुआ एंड देन वो जेफ स्मिथ जो है वो फ-, वो ट्रैक्टर के नीचे फंस गया और बहुत ट्राई करने के बावजूद वो निकल नहीं पा रहा था। एंड उनकी दो, दो डॉटर्स थी, काफी डर गई थी और वो जो दो डॉटर्स थी उन्होंने जाके देखा तो उनके पिताजी जो है वो ट्रैक्टर के नीचे, अब ट्रैक्टर के नीचे अगर फंसे हुए तो उनको निकालेंगे कैसे, बिकॉज आप सभी को पता है एक बड़े ट्रैक्टर का जो वेट है काफी ज्यादा होता है, 1300-1400 किलो से भी ऊपर उसका वेट हो जाएगा। तो क्या वो दो लड़कियां ये ट्रैक्टर को हिला सकती है? हम तो नॉर्मली सोचेंगे कि नहीं हिला सकती है, लेकिन वो दो लड़कियों ने अपने INTENSITY से, अपने INTENTION के साथ, उनका INTENTION क्लियर था, उनके, उनका INTENTION था कि उनके पापा को बचाना है एंड उनके पापा को बचाने के लिए उनकी INTENSITY भी एकदम पीक पे थी, तो उन्होंने दोनों डॉटर्स ने ट्राई किया, दोनों बच्चियों ने ट्राई किया एंड ट्रैक्टर को उठाया और उसके पापा उसमें से बच गए। ये रियल स्टोरी है, इसीलिए हर स्टूडेंट के लाइफ में INTENTION क्लियर होना चाहिए और उस INTENTION को क्लियर करने के साथ अगर आपको उस गोल को जल्द से जल्द अचीव करना है तो INTENSITY भी क्लियर होनी चाहिए। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आपका INTENTION और INTENSITY क्लियर है तो आप लाइफ में कोई भी गोल अचीव कर पाएंगे।